अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं माहिरा और आप देख रहे हैं Indian Zaiqa. आज मेरी मम्मी बना रही हैं Hyderabadi Mutton Dalcha. इसको बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए सीखते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Hyderabadi Mutton Dalcha बनाने के लिए सबसे पहले हमने कुकर लिया है, आधा किलो तूर दाल लिया है। दाल को हमने अच्छे से धो लिया है। डेढ़ लीटर पानी डालेंगे। चार से पाँच सीटी लगाकर दाल को अच्छे से गला लेंगे। चलिए अब dalcha बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम एक पतीली लेंगे, एक कप तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद दो दालचीनी के टुकड़े डालेंगे, चार लौंग डालेंगे, तीन छोटी इलायची डालेंगे, दो बड़ी इलायची डालेंगे, एक छोटा चम्मच काला ज़ीरा डालेंगे, एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को हल्का फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, प्याज को हल्का फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को भी दो मिनट तक भून लेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी डालेंगे, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक बड़ा चम्मच कांदा लहसुन मसाला डालेंगे, टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। इन सबको मिला लेंगे। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ का टमाटर डालेंगे। इन सबको दो मिनट तक भून लेंगे। एक किलो मटन डालेंगे। मटन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और पाँच से छः मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, मटन को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे और मटन के गलने तक ढककर पकाएंगे और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे। मटन को गलने में तकरीबन 10 से 12 मिनट लग जाएंगे। ये देखिए, मटन गल चुका है।
अब हम इसमें एक किलो कद्दू डालेंगे। कद्दू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और चार से पाँच मिनट तक कद्दू को भी ढककर पकाएंगे। ये देखिए कद्दू गल चुका है। अब हम इसमें खट्टी इमली का पेस्ट डालेंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा किलो उबली हुई दाल ऐड करेंगे। दाल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पुदीना डालेंगे, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे, पाँच से छः हरी मिर्च डालेंगे, एक बड़ा चम्मच dalcha मसाला डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम पाँच मिनट तक फुल फ्लेम पे पकाएंगे और उसके बाद दस मिनट तक बारीक फ्लेम पे छोड़ देंगे ताकि मटन, कद्दू, मसाला और दाल अच्छे से मिल जाए। दस मिनट हो चुके हैं और ये देखिए Hyderabadi Mutton Dalcha तैयार है। बहुत ही टेस्टी बना है और इसको बनाना बहुत ही आसान है। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।